भारत और बांग्लादेश के बीच खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच का पहला सेशन पूरे तरीके से बांग्लादेश की टीम के नाम रहा। बांग्लादेश के कप्तान नजमुल हसन शांटो ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया और ओवरकास्ट कंडीशन में पिच की मॉइस्चर का पूरा फायदा बांग्लादेशी गेंदबाजों ने उठाया। जब विराट कोहली, रोहित शर्मा और शुभमन गिल को सस्ते में पवेलियन भेजकर बांग्लादेश की टीम भारत पर दबाव बना रही थी। आपको बता दें कि ये तीनों ही बल्लेबाज 10 ओवरों के अंदर पवेलियन लौट गए थे, जिसके बाद भारतीय टीम काफी ज्यादा फंसती हुई नजर आई। लेकिन इसके बाद टीम इंडिया के संकट मोचक बने ओपनर यशस्वी Jaiswal और लंबे समय बाद मैदान पर वापसी कर रहे ऋषभ पंत। ऋषभ पंत और यशस्वी Jaiswal के बीच 54 रनों की शानदार साझेदारी हुई है और इस साझेदारी के दम पर उन्होंने भारतीय टीम को शुरुआती झटकों से उभारने में काफी ज्यादा मदद की है। साथ ही भारत के नेट रन रेट को भी काफी ज्यादा मेंटेन किया हुआ है। 23 ओवरों में भारत का स्कोर फिलहाल 88 पर 3 है। रन रेट जो है वो 3.82 का है, यानी कि करीब करीब 4 के आसपास का है। फिलहाल यशस्वी Jaiswal 62 गेंदों में 37 रन बनाकर नाबाद हैं, जिसमें उन्होंने 6 चौके जड़े हैं। वहीं ऋषभ पंत 44 गेंदों में 33 रन बनाकर नाबाद हैं, 5 चौके उन्होंने जड़े हैं। दूसरी तरफ उन्होंने शुरुआत में हसन महमूद, जो कि काफी ज्यादा खतरनाक लग रहे थे, और तस्कीन अहमद को काफी शानदार तरीके से टैकल किया। नाहिद राणा की पेस को भी काफी अच्छे तरीके से टैकल किया और स्पिनर मेहदी हसन मिराज पर जमकर दोनों बरसे। आपको बता दें कि यशस्वी Jaiswal और ऋषभ पंत दोनों ही अटैकिंग क्रिकेटर हैं और दोनों से भारतीय टीम को उम्मीदें होंगी ये दोनों भारतीय टीम के लिए लंबे रन्स बनाएं, जिससे कि भारत को काफी ज्यादा फायदा हो। भारत को यहां पर कम से कम 350 375 रन बोर्ड पर चाहिए और इन दोनों की पार्टनरशिप से भारत को एक जबरदस्त स्ट्रेंथ मिल सकती है। रोहित विराट जो कि लगातार प्रैक्टिस से आउट थे, लगा कि ये दोनों जो है वो मैदान पर वापसी कर रहे हैं, बड़ी पार्टनरशिप कर सकते हैं, बड़े रन्स बना सकते हैं, लेकिन दोनों ही जल्दी पवेलियन लौटे। दूसरी तरफ शुभमन गिल को तो समझ ही नहीं आई, बाहर जाती गेंद को उन्होंने छेड़ा और यहां पर एक बड़ा विकेट मिला बांग्लादेश की टीम को। तो अब देखना होगा कि दूसरे सेशन में किस तरीके से यशस्वी Jaiswal और ऋषभ पंत बल्लेबाजी करते हैं। ANP times की रिपोर्ट।